तो बहुत सारे लोग समझते हैं कि कीवर्ड रिसर्च या SEO या डिशनल मार्केटिंग सेर्फ उन बिजनसेस के लिए है जो ऑनलाइन बिख सकते हैं बहुत सारे लोग जो फिजिकल बिजनसेस रखते हैं उनको लगता है कि SEO या मार्केटिंग उनके लिए नहीं है वो इसको इगनोर करते हैं और वो अल्टिमेटली इसमें फ्लॉप हो जाते हैं तो इन में से एक केस टड़ी मैंने ली है डेंटिस्ट की अगर एक डेंटिस्ट को आप इमेजिन करें तो डेंटिस्ट के पास जाना पड़ता अपना इलाज करवाने के लिए लेकिन क्या डेंटिस्ट के लिए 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 एक बेतर आप्शन हो सकती है क्या वो अपना बिजनस ग्रो कर सकता है डेंटिस्ट की वज़ा से क्या SEO में लोग उसको identify कर सकते हैं कि अच्छा doctor कौन सा है क्या search उसकी brand building में उसकी recognition में उसको help कर सकती है या acquisition में उसको help कर सकती है Ultimately यह वो सारे सवाल हैं जिसका जवाब हम अभी हम find out करेंगे In short मैं आपको यह बताता चलूँ कि business चाहे कोई भी हो आपको digital पे सब सर्च कर रहे हैं और उनमें वो businesses भी हैं जो digital पे चलते हैं और वो businesses भी हैं जो digital पे कभी जोने ने शहीं सोचा भी नहीं था doctors एक ऐसी category है जो के समझते हैं कि उनके पास customer चल कर आता है और इससे बहुत सारे businesses और भी हैं जिनको ये लगता है कि customer वाइपस चल कर आता है और उसको digital marketing की क्या जरूरत है या हमें website की क्या जरूरत है या SEO में हम क्यों invest करें जब कि हमारा customer हमें खुद call करता है अभी हम identify करेंगे कि क्या dentists या जैसे और businesses उनको Google से कोई help मिल सकती है या उनको digital marketing या SEO से कोई help मिल सकती है और अगर मिल सकती है तो वो कैसे आए देखते हैं मैं दुबारा से Google Ads पे login करूँगा उसमें keyword planner tool पे जाऊँगा और सबसे पहले मैं search करूँगा dentist अगर मेरा dentist का business है तो मैं expect करूँगा कि लोग dentist लिखकर ही मुझे search करेंगे तो हम भी देखेंगे कि सबसे ज़ज़दा dentist में क्या search होता है जैसे मुझे result आया तो आप देख सकते हैं कि उसमें काफी ज़ज़दा searches हैं इसका मैं एकर sort कर लूँ highest to lowest तो teeth whitening सबसे ज़ज़दा search हो रही है पाकिस्तान में इस वक्त dentist के लिए तो एक हज़ार से दस हज़ार लोग यह वो लोग हैं जो teeth whitening चाहते हैं उसके बाद crown, to tech, presses, dentist games, veneers, teeth basis यह सारे keywords हैं जो search हो रहे हैं तो इसमें से dentist games शायद ऐसा keyword है जो के maybe dentist related ना हो maybe यह mobile apps या mobile games के related हैं तो हम इसको क्या करेंगे हम इसको further explore करने के लिए download कर लेंगे और मैं मजीद चाहूँगा कि हम मजीद keyword search करें तो for example मुझे यहाँ पर dental clinic एक word नजर आया जो के एक अच्छा keyword है dentist के लिए हो सकता है लोग dentist लिखके dentist को ना search करें वो dental clinic लिखके dentist को search करें तो हम इसको keyword को expand करेंगे keyword search को expand करने के लिए मैं dental clinic search करूँगा और देखूँगा कि इसके गेंशामें क्या result आता है जैसे ही मैंने dental clinic लिखा top पे मुझे अभी भी dentist मिल रहा है लेकिन इसके नीचे शायद dental technician, dental treatment इस सारे वो keywords हैं जो मुझे गूगल दिखा रहा है तो इसको भी हम download कर लेंगे ताके हमें पता हो कि कितने लोग इस search कर रहे है finally जैसे हैं कि हमने देखा कि teeth whitening एक important topic है तो है कि मैं teeth whitening as a keyword ही search करूँ और देखने हूँ कि teeth whitening करवाने वारे लोग teeth whitening को search करने के लिए और क्या-क्या लिखते हैं तो मैं इसको search करके देख सकता हूँ कि इसके against Google क्या-क्या हमें शोग करता है तो Google के नजदीग अगर आप teeth whitening search कर रहे हैं तो वो audience probably wisdom teeth, veneers, tooth pain, crown जो बाकी चीज़ें भी इस रिलेटिड search करेंगे तो teeth whitening में teeth whitening tips भी लोग search कर रहे हैं और उसके बाद natural teeth whitening जैसे टोटके भी search कर रहे हैं तो अगर आप एक doctor की website हैं तो आपको कोई हर्च नहीं है कि आप tips जो लोग धूनना चाहरे हैं वो आपकी website से ही वो ले ले लें क्योंकि अगर वो आप से ठीक करवाने आएंगे दान्त तो अगर ये भी possibility है कि वो पहले आप पर trust build करने के लिए आपकी आपके blog को पढ़ें आपके articles को पढ़ें और उसमें देखेंगे कि आपको कितना पता है अपने field के बारे में और आप कितना बेतर जानते हैं जब आपकी tips पढ़ेंगे तो maybe possibility है कि वो आपसे आपके इलाज भी करवाएंगे तो इसको भी मैं download कर लूँगा मैं अपनी google drive में जाकर एक नए client का folder create करूँगा जिसमें मैं इसका नाम xyz dentist रख रहा हूँ इसके अंडर मैं keyword research folder create करूँगा और इसके अंडर मैं different folder create करूँगा उनके keyword से related so dentist or dental clinic almost एक ही चीज को सर्च करने के लिए दो different terms हैं तो मैं उनको possibly है कि एक ही जगा पे लिख लूँगा dentist का मैंने एक folder create कर दिया और इसके बाद मैं teeth whitening जो कि एक service है उसका folder बनाऊंगा और मैं इन folders में वो file ने upload कर दूँगा यसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने file ने upload कर दी हैं और मैं अब इसको एक file को open करूँगा और उसमें अपने keyword shortlist कर लूँगा यह देखने के लिए कि मेरे कौन से keyword related हैं और कौन से नहीं तो आप मैं देखा होगा कि मैंने file के नाम change नहीं किये जो के बाद में मसला कर सकती हैं कि मुझे शायद जाद ना रहे कि यह file किस keyword के गेंश थी तो मैं इसको अभी change कर सकता हूँ ताके हमें यह बाद में याद रहे कि यह हमने किस keyword search की थी तो same होई practice करेंगे जैसे कि हम पहले करते आ रहे हैं इसको हम organize करने के लिए filters लगाएंगे filter लगाने से पहले हम एक column और create कर लेते हैं और इसको number assign कर लेते हैं numbering करने से फाइदा जो होता है कि आप sorting दुबारा कर सकते हैं जैसे कि यह default sorting में थी इसको मैं filter लगाने के बाद minimum searches को मैं highest to lowest short करूंगा ताकि सबसे उपर वो keywords आ जें जो सबसे दा सर्च हो रहे हैं dental clinic मुझे एक अच्छा keyword लग रहा है क्योंकि possibility है कि जो dentist के बाद जाना चाहरा है वो dental clinic search करेगा dentist भी एक अच्छा keyword हो सकता है लेकि यह बहुत broad बहुत एक short tail keyword है और इसमें काफी variations आ सकती है तो इसको हम priority पर नहीं रखेंगे लेकिन in future में भी sometimes हम चाहेंगे इसको भी हम optimize करें किसी page के उपर तो जैसे कि आप देख रहे हैं dental surgery या to extraction यह बड़ी specific keywords हैं और बड़ी specific services हैं जिसके गेंच एक नया page बनाया जा सकता है अगर already exist नहीं करता और आप उनके उपर जब कोई to extraction search करें तो अगर आप यह services offer करते हैं या आपका client जो के एक doctor होगा वो यह services offer करता है तो वो इस पे traffic लेकर इस पे conversion ले सकता है कुछ लोग dental clinic near me search करते हैं यह near me एक बड़ा interesting topic है इसको मैं अभी आपको elaborate करता हूँ क्योंकि यह google का artificial intelligence जो है उसको trigger करता है तो नीचे अगर आप drill down करते जाएं तो आपको काफी ऐसे keywords मिलेंगे जिन पर हम नए pages बना सकेंगे जिन पर आप keywords आप देख लेंगे कि कौन से keywords किस pages पर जाने चाहिए और ultimately हम यह same वो ही exercise repeat करेंगे जो हमने बाकी brand के साथ की थी क्योंकि कोई भी business अगर आप लेके चल रह नेट होंगी तो उनको business मिलेगा उनको business मिलेगा तो आप ज़्यदा पैसे कमाएंगे ultimately आपकी jobs रहेंगी तो अगर यह आपका अपना business है तो of course आप खुद भी इसको grow कर सकते हैं अपने businesses को इसमें कोई limit नहीं है और यह never ending process होता है क्योंकि जब तक website होती है तब तक आप इसको करते चले जाते हैं इसमें एक important बात जो हमने देखी वो थी dentist near me तो near me का keyword एक बड़ा important keyword है जो के बड़ी थेजी से Google में popular हो रहा है तो जैसे कि हमने शुरू में discuss किया था कि Google हमें हर जगा से track करता है जब लोग लिखते हैं near me तो असल में Google को जो लोग यह पूछते हैं कि मैं जहां घड़ा हूँ या मेरे आसपस मैं जहां पर हूँ उसके आसपस मुझे dentist दिखाओ तो dentist near me का मतलब यह हुआ कि मैं इस वक जहां पर हूँ Google मुझे उसके आसपस के results दिखाएगा अब near me Google कैसे identify करेगा कि मैं कहा हूँ और वो कैसे मुझे आसपस के results दिखा सकता है तो इसके लिए Google का पूरे एक engine trigger होता है और वो आपकी location track करता है और location track करने के लिए वो आप dentist धूंडें और आप Pakistan में हैं और आपको दुबई में dentist का result मिल जाए तो क्या उस पर click करेंगे और आप click करेंगे तो क्या उसके पाद जा सकेंगे नहीं तो basically होगा क्या कि Google यही चाहता है कि आपको right time पर right results दे जब मैं यह लिखूंगा dentist near me और मैं Lahore में हूँ तो Lahore के ही dentist म बन गया लेकिन near me सिर्फ keyword नहीं है यह basically एक algorithm है Google का जिसके तहएत वो यह launch करता है कि वह आपको पहले track करेगा क्या आप कहा है उसके बाद वो business को track करेगा कि इसके आसपस businesses कों से हैं और यहाँ पर Google Maps से वो data link करेगा और Google Maps के results भी दिखाएगा और Google के results भी दिखाएगा ultimately आपको वो results मिल जाएंगे जो आप धून रहे हैं तो यह चीज़े businesses के लिए बड़ी important हैं understand करना कि लोग क्या link कर सरच करते हैं और किस तरह से queries बदलती है different services को धूनने के लिए तो जो brand या जो business इन keywords को capture कर लेगा अच्छी तरह से demand को capture करेगा तो वो जादा पैसे बना सक करें